हेलो दोस्तों वेलकम तो मैं नियू व्लोग स्वागा था इसका नाम व्लोग में आप सभी का कैसे हो आप सब उम्मीद है सब बढ़िया होंगे तो तुभी के बाद आज मैं वीडियो लेके आ रहा हूँ तो अभी मैं हूँ राची में अभी आप सभी को पता होगा कि दुर् में बिर्शा चोख है पुराना विधन सभाज है उनका जस्ट थोड़ा सा बगल में एक ग्राउंड है वहां पे बहुत ही सुन्दर बहुत ही बढ़िया बहुत ही भविया मंदीर का सवरूप बन रहा है एक पंडाल जो योधिया राम मंदीर आप सभी को पता होगा तो उन काम इसमें चली रहा है अभी लंच हुआ है तो इतने भी यहां पर कारिगर थे कामगार से सब उतर चुके है और यह दो बहुत है काफी दूप है देख सकते हो इधर बच्चे लोग खेल रहा है जस्ट यहां से थोड़ी दूर में बिर्शा चोख है और चली अभी दिखात पंडाल को बनाने में अभी देशक्तों मेरे दिखे जितने भी आप सब्सक्राइब मेटरियाल दिखाई दे रहा है बस यहीं मेटरियाल से बन रहा है पंडाल देख सकते हो इधर पूरा और राची का दोजाचा चोब्यस का दूर्गा पूजा पंडाल सबसे बड़ा होने सब्सक्राइब और यहां पर बहुत खतरनाक भीड़ होगा जब बन के रेड़ी हो जाएगा उसके बाद तो चलिए अब यह दिखाते हैं बने रहेगा तो चलिए कि अब दिखाते हैं कि डिजाइन यहां पर किस तरह से बन रहा है बिल्कुल सामने आ चुके हैं देख सकते हो इधर डिजाइन जो है भाई वो बहुत भयानक बन रहा है और इस साल का सबसे बड़ा पंडाल यही होने वाला है देख सकते हो जो बयानक तरीके से यहां पर बन रहा है तो काफी जवर्जस लग रहा है तो गैस सभी बन के कम्प्लीट नहीं हुआ है कम्प्लीट हो जाने के बाद बिल्कुल हुबहु राम मंदिर लगेगा अयोधिया का तो चलिए और चलते है आप सभी को बहुत ही मस्त और बहुत ही प्यारा लग रहा है इसका डिजाइन तो भाई लोगों अभी गया थे अंदर और कुछ लोग थे उनसे बात करने में पता चला करते साथ एक अंकर से पूछा कि इसमें लागत कितना लगा होगा भाई पंचानवे लाख अभी तक प बनने वाला है कि कुछी दिन में द्यार हो जाएगा दो तारीक से पहले यहां पर रेडी हो जाएगा तो तीन तारीक से तो यहां पर पूजा और नेदा भी श्टार्ट हो जाएगा यहां पर पे उचलिए जरूर आप लोग ज़रूर देखने आईएगा अगवान राम को भी यहां पर दिखाया जाएगा, दर्स आजाएगा, बनाया जाएगा, क्योंकि मंदिर उनी का बन रहा है, तो उनका भी यहां पर होना जरूरी है, तो चलिए वीडियो को यहीं प्यान करते हैं, लाइक करिएगा, सब्सक्राइब करिएगा, थांक्यू सो मच पर वच्छी, बाई बाई बाई